So hello guys, this is Manjeet Maurya and guys आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं मध्य वर्ग के बारे में। इससे पहले हमने द्रव्यादि विज्ञानी में तो वर्ग, इच्छु वर्ग, उसके बाद क्षीर वर्ग, मधु वर्ग और तेल वर्ग, इन सभी विषयों के बारे में पढ़ लिया है। और देखते हैं मध्य वर्ग के बारे में, इसमें जो अलग अलग प्रकार से बनाए जाने वाले मद्य है उसके बारे में बताया गया है। तो देखते हैं सबसे पहले मद्य के वर्णन। तो मद्य का वर्णन में बताया गया है कि विधि पूर्वक सेवन करने पर प्राय सभी प्रकार के मद्य क्या करते हैं, जठराग्नि को प्रदीप्त करते हैं। मतलब ये क्या है, अग्निवर्धक होता है अगर उनका सही प्रकार से सेवन किया जाए तो। ये रोचन होते हैं, मतलब भोजन के प्रति रुचि बढ़ाने वाले होते हैं। तीक्ष्ण एवं उष्ण होते हैं। मात्रा अनुकूल अगर इनका सेवन करें तो ये तुष्टि मतलब शरीर में संतोष तथा शारीरिक पुष्टि प्रदान करते हैं। साथ ही साथ सामान्य मद्य क्या होते हैं, कुछ मधुर होते हैं, तिक्त होते हैं तथा कटु रस वाले होते हैं। और इनका पाक जो विपाक होता है वो अम्ल होता है। ये सर होते हैं, मतलब मल को शरीर से बाहर निकालते हैं। ये मूत्रवर्धक होते हैं, मूत्र को शरीर से निकालते हैं। उसी के साथ साथ ये कुछ कसाय रस युक्त भी होते हैं। इसके बाद ये स्वर, आरोग्य, प्रतिभा तथा मुखमंडल की कांति को बढ़ाते हैं और ये लघु होते हैं। साथ ही साथ वे विकासी और व्यवाही भी होते हैं, मतलब शरीर में जल्दी फैलते हैं। जिन्हें निद्रा न आती हो या फिर जो अति निद्रता से पीड़ित हो उनके लिए क्या है, ये हितकर है, क्योंकि ये हमारे सी एन एस आदि पे एक्ट करती है, जिसके वजह से हमें निद्रा आदि का ध्यान होता है। ठीक है, इसके बाद ये पित्त तथा रक्त को दूषित कर देता है, कृशता को पुष्ट करता है, जो पुष्ट हो गया है, जो पतला हो गया उसको पुष्ट करता है, और स्थूल को कृश कर देता है, जो स्थूल है उसको पतला कर देता है। यह रुक्ष तथा सूक्ष्म होता है, मतलब रुक्ष होता है, शरीर में रुक्षता उत्पन्न करता है तथा सूक्ष्म होता है और स्रोतों को शुद्ध करता है। अब सूक्ष्म होने की वजह से वो बहुत ज़्यादा विकासी होता है, जिसके कारण वो सभी स्रोतसों में फैलता है, जिसके और स्रोतसों को शुद्ध कर देता है, वात दोष एवं कफ दोष को दूर करता है और विधि विपरीत सेवन किया गया मद्य विष के समान हानिकारक होता है। ठीक है, तो ये हो गए तुम्हारे मद्य के सामान्य गुण के बारे में। इसके बाद हम आगे देखते हैं तो इसका जो बताया गया है कि रिश्ता नाश कैसे करता है, तो स्रोतों को भली भांति शोधन हो जाने से शरीर में रस धातु का संचार सुचारू रूप से होने लगता है, जिसके फलस्वरूप रस आदि सभी धातुएं पुष्ट होने लग जाते हैं, जिससे मानव का शरीर पुष्ट हो जाता है। तो ये और अब ये स्थूल कैसे करता है, तो मध्य में रुच, सन, तीक्ष्ण तथा कृतिपय, ऐसे गुण होते हैं जिनके कारण क्या होता है, उक्त प्रकार से स्रोतों के संशोधन कम से मेदो धातु का संचय होना भी रुक हो जाता है, जिसकी वजह से मेद धातु किसी भी स्रोतस में इकट्ठे नहीं होते, जिससे क्या होता है कि पहले से संचित मेदो धातु इधर उधर विलीन हो जाता है और मेदो वृद्धि को हेतु स्थूलता का कारण होता है। अगर मेद वृद्धि नहीं हो रही है तो स्थूलता अपने आप नष्ट हो जाती है। अब ये निद्रा में कैसे हेल्प करता है, तो मध्य में तीक्ष्ण, उष्ण और रुक्ष आदि गुण होते हैं, जिसके कारण क्या है अति अति निद्रता का नाश होता है। और मध्य में मादकता है, यह एक क्या है प्रधान गुण है, जिसके कारण जिन्हें निद्रा नहीं आते उन्हें मद्यपान करने से निद्रा आ जाती है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं मध्य परिचय में, तो मध्य परिचय क्या है, जो द्रव्य बुद्धि का नाश या विनाश कर देता है उसे मदकारक कहते हैं। जो द्रव्य मध्य मतलब बुद्धि का विनाश कर देता है उसे मदकारक कहते हैं, क्योंकि उसमें तमोगुण की प्रधानता रहती है, जैसे मद्य और सुरा। ठीक है, उसके बाद मद्य रसायन के बारे में देखते हैं, तो यद्यपि मद्य एवं विष समान गुण वाले कहे गए, जो मद्य है और विष है वो समान गुण वाले कहे, कहे गए हैं, क्योंकि जो मद्य है और विष है दोनों क्या है, दोनों विकासी और व्यवहारिक होते हैं, तो शरीर में बहुत जल्दी फैलते हैं और शरीर को लिए बहुत अगर सही प्रकार से सेवन न करें तो वो शरीर के लिए हानिकारक होते हैं, इसलिए इनके गुण समान बताए गए हैं। तथापि मद्य तथा अन्य को समान रूप से प्रतिदिन सेवन ही किया गया है और मद्य को अन्य के साथ हम डेली सेवन करने के लिए बताया गया है, उनका प्रोसेस बताया गया है कि इन्हें डेली आहार के साथ सेवन कर सकते हैं, लेकिन क्या है कि अगर उसे विधि पूर्वक सेवन किया जाए तभी वो शरीर के लिए हितकर होता है। जब मद्य का अनुचित प्रकार से प्रयोग किया जाता है तब वो रोगोत्पादक होता है, मतलब जब सही ढंग से उसका विधि पूर्वक उपयोग न किया जाए तो वो रोगों को बढ़ाता है और विधि पूर्वक सेवन करने से इसे अमृत के समान गुण का कहा गया है। ठीक है, अगर अब विधि प्रयुक्त मद्य के गुण, मतलब अगर विधि पूर्वक मात्रा अनुसार अगर हम समय पर जो चिकने पदार्थों के साथ यथाशक्ति प्रसन्नचित होकर मद्यपान करते हैं तो उसके लिए वो अमृत समान गुणकारी होता है। ठीक है, और सुरा का ऐतिहासिक वर्णन तो सुरा के बारे में बताया गया है, तो सुरा की प्रशंसा करते हुए इसकी सौत्रामणि नामक यज्ञ से में आहुति भी दी जाती है। ठीक है, सुरा को सुरा की आहुति सौत्रामणि नामक यज्ञ में दी जाती है। यह दृष्टि से सुरा यज्ञ या पवित्र द्रव्य है। सुरा क्या है, यज्ञ आदि में उपयोग होने वाले द्रव्य होने के कारण इसे पवित्र द्रव्य माना जाता है। ठीक है, और साथ ही साथ बताया गया है कि जो यज्ञ का संक्षिप्त परिचय है, सौत्रामणि यज्ञ का ऋषि प्रजापति देवता सुरा, सुरा देवता का भी नाम है, तो देवता सुरा और इसका छंद अनुपष्ट है। जिस यज्ञ में जिस इस यज्ञ में जिस सुरा का अनुसंधान किया जाता है उस समय इस मंत्र का उच्चारण किया जाता है, जो मंत्र दिया गया है, ठीक है। तो मतलब सुरा क्या है, एक तरह से पवित्र माना गया है द्रव्य, जिसका उपयोग यज्ञ आदि में भी किया जाता है। अब उसके बाद देखते हैं नया और पुराना मद्य के बारे में। तो जो नया मद्य होता है वो क्या होता है, गुरु होता है और देर से पचने वाला होता है और साथ ही साथ त्रिदोष कारक होता है। और जो पुराना मद्य होता है वो लघु होता है और त्रिदोष शामक होता है। तो नया और पुराने मद्य में बिल्कुल विपरीत गुण देखे गए हैं कि नया मद्य क्या है, गुरु होता है, साथ ही साथ त्रिदोष कारक होता है, और जो इसके विपरीत पुराना मद्य है वो लघु होता है एवं त्रिदोष शामक होता है। उसके बाद मद्य का निषेध देखते हैं। तो मद्य का निषेध किस प्रकार किया गया है, तो उष्ण गुण युक्त आहार विहार के साथ विरेचन करने के बाद एवं भूख पेट में मद्य का सेवन न करें। कब कब संशोधन आदि कर्म करने के बाद, उसके बाद उष्ण गुण युक्त आहार विहार के बाद तथा भूखे पेट, इन समय क्या है, मद्य का सेवन नहीं करना चाहिए। उसके बाद अत्यंत तीक्ष्ण, अत्यंत मृदु, जो समुचित सामग्री से न बताया हो, जो मलिन अर्थात स्वच्छ न किया गया हो, ऐसे मद्य को नहीं पीना चाहिए, ठीक है। तो जो मलिन है मतलब उसको अच्छे से स्वच्छ नहीं किया गया हो, जिसका फर्मेंटेशन अच्छे से ना हुआ हो, तो ऐसे मद्य को नहीं पीना चाहिए, ठीक है। उसके बाद विभिन्न सुराओं का वर्णन मिलता है, अलग अलग सुराओं का। तो सुरा यह क्या है, गुल्म रोग, उदर रोग, अर्श रोग, ग्राणी रोग तथा शोष रोगों का विनाश करती है, ठीक है। तो जो भी हमारे पक्वाशयगत विकार हैं, जैसे गुल्म रोग हो गया, उदर रोग हो गया, शरीर अर्श रोग हो गया, ग्राणी रोग हो गया तथा शोष रोग हो गया, निमेशिएशन आदि का विनाश करता है। यह स्नेहन कारक होता है और साथ ही साथ गुरु होता है और वात नाशक होता है। यह मेदो धातु, रक्त धातु, दूध एवं मूत्र आदि एवं कफदोष को बढ़ाती है, ठीक है। अब इसके बाद आगे देखते हैं वारुणी परिचय के बारे में। वारुणी मतलब ये भी एक मद्य का प्रकार है। तो वारुणी नामक जो मद्य है, मद्य के गुण भी उक्त सुरा के समान ही होता है। जो मादनी नामक सुरा है या फिर मद्य है, उसका भी गुण सुरा के समान ही होता है। शेष गुण इसके प्रकार होते हैं, यह हृदय को बल देती है, लघु होती है या तीक्ष्ण होती है, और साथ ही साथ ये शूल, कास, वमन, श्वास, विबंध, अफरा तथा पीनस रोगों को नष्ट करती है। अब वरुण देव को यह मद्य प्रिय थी, अतः इसे वारुणी कहते हैं, ठीक है। मधु वरुण देव को यह मद्य प्रिय होने के कारण इसे वारुणी कहा जाता है। इसके बाद आगे देखते हैं बहेड़ा की सुरा। जो बहेड़ा हम देखते हैं त्रिफला में, तो विभितक इसी को बहेड़ा कहते हैं। तो इसकी सुरा अधिक नशीली नहीं होती, हल्की होती है, हितकर होती है और सुराओं की भांति यह व्रण पांडुरोग को पांडुरोग कुष्ठ के लिए अधिक हितकारक नहीं होती, ठीक है।
तो सुरा जो अलग सुराएं हैं वो क्या करती हैं, ये सब व्रण आदि के लिए क्या है, हितकर नहीं है, ठीक है। तो इसी का तरफ जो विभीतक भी है वो थोड़ी लघु होती है, ज़्यादा नशीली नहीं होती, इसी कारण से यह हितकर होती है। और साथ ही साथ ये जो व्रण है, पांडु रोग है, कुष्ठ रोग है आदि में ज़्यादा हितकर नहीं है, लेकिन विशेष रूप से हितकर नहीं है, लेकिन थोड़ा मोड़ा उसका पथ्य कर देखा जाता है, ठीक है। उसके बाद यव मतलब जौ से निर्मित सुरा, तो यह विष्टम्भ कारक होते हैं, मतलब जो कब्जियत है उसको करने वाले होते हैं, मतलब आ, शरीर में अवष्टम्भ करवाते हैं मानव का। उसके बाद गुरु होती है, रुच होती है तथा त्रिदोष कारक होती है। तो विष्टम्भ कारक है, गुरु है, रुच है तथा त्रिदोष कारक है। और कोहली सुरा के बारे में देखते हैं तो कोहली सुरा ये शरीर को क्या करती है, स्थूल करती है तथा गुरु होने से देर से पचती है और मधुलक सुरा यह कफ कारक होती है। तो ये सभी जो सुराए के प्रकार है, यवक सुरा हो गया, कोहली सुरा हो गया, मधुलक सुरा हो गया, वलेरा के सुरा हो गया, सुरा हो गया, उसके बाद वारुणी सुरा हो गया, इन सबका बस आपको नाम याद करना है और उसके कुछ गुण याद करने हैं, ठीक है। इसके बाद कोहली सुरा क्या होता है इसके बारे में देखते हैं। तो इसमें सबसे पहले कुष्मांड सुरा भी कहा गया है इसको, ठीक है। कुष्मांड मतलब पेठा, या जिसकी मिठाई कोहरा पाक से बनती है, पेठा आप लोगों ने खाया होगा, तो पेठा से बनने वाले सुरा को हम लोग क्या बोलते हैं, कोहली सुरा बोलते हैं, इसे कुष्मांड सुरा भी कहते हैं। उसके बाद देखा गया है कि कोहल जो देश में जौ के सत्वों द्वारा निर्मित सुरा को हम लोग यव सुरा बोलते हैं। उसके बाद मधुलक सुरा के बारे में देखते हैं तो इसे इंद्र श्रिंदुक भी कहते हैं, श्रिंदु कहते हैं, ठीक है। और सभी मद्यों का मधुलक कह सकते हैं, उन सभी मद्यों को मधुलक कह सकते हैं। तो जिनका संधान वाली बत्ती न किया गया, तो जो ये क्या मधुलक सुरा क्या है, इसे श्रिंदु भी कहते हैं। इसका जो भी मध्य है जिनका अच्छे से भली भांति क्या है संधान ना किया, भली भांति उसको तैयार ना किया गया हो, उसे मधुलक किया जा, कहा जाता है। अब इसके बाद हम अरिष्ट परिचय के बारे में देखते हैं। तो अरिष्ट क्या है, तो जिन द्रव्यों के सहयोग द्वारा अरिष्ट का निर्माण किया जाता है वह अरिष्ट उन गुण द्रव्यों में के गुण धर्म के समान होते हैं, किंतु यह आसव ये मद्यों के से अधिक गुणवान होता है। यह ग्रहणी, पांडु, कुष्ठ और शोक, क्षय, उदर रोग, ज्वर, गुल्म, कृमि रोग तथा क्रिया विकारों को नष्ट करता है। यह स्वाद में कसैला तथा कटु होता है और वातवर्धक होता है, ठीक है। तो अरिष्ट परिचय में क्या देख रहे हैं कि जिन द्रव्यों के सहयोग द्वारा अरिष्ट निर्माण किया जाता है वह अरिष्ट उन द्रव्यों के गुण, मतलब जिस प्रकार से जो जो उनमें द्रव्य यूज कर जाते हैं तो अरिष्ट के भी गुण उन्हीं द्रव्यों के समान होते हैं। ये क्या होता है, आशु सभी मद्यों में अति गुणवान होता है और साथ ही साथ यह ग्रहणी, पांडु रोग, कुष्ठ रोग और शोक, सूजन, शोथ, उदर रोग, ज्वर, कृमि, प्लीहा विकार के नाशों, प्लीहा विकारों को नाश करता है और साथ ही साथ में कसैला, कटु और वातवर्धक होता है।
इसके बाद मुनक्का या फिर माधविक का गुण देखते हैं तो मुनक्का से बनाए गए जो मद्य है वो उसको मुनक मतलब माधविक को क्या है हिंदी में मुनक्का या दाफ कहते हैं, आ, हम इसे किशमिश भी कहते हैं। इसके द्वारा बनाया गया हुआ मद्य लेखन होता है, मतलब यह कफ नाशक होता है, इसलिए हृदय के लिए हितकर होता है, अधिक उष्ण नहीं होता, स्वाद में मधुर एवं इसका गुण सर होता है, मतलब जो मल है जिनका अवष्टम हुआ है उनको शरीर से लेखन करके बाहर निकालता है और थोड़ा पित्त दोष तथा वात दोष को बढ़ाता है और पांडु रोग, प्रमेह और बवासीर तथा कृमि रोग नाशक होता है। ठीक है, यह हो गया आपके मुद्दका द्वारा निर्माणित मद्य के बारे में। अब उसके बाद खर्ज और सारकर आसव या फिर खजूर का मद्य है। तो ऊपर मनुका के मद्य के जो गुण कहे हैं उनमें से खजूर के मद्य के गुण कुछ कम गुण होते हैं, जैसे यह वात कारक और गुरु वाला होता है। ठीक है, तो गुरु होता है एज कंपेयर टू जो हमारा मुनक्का का था उसके कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा गुरु होता है। ठीक है, उसके बाद सारकर चीनी से निर्मित मद्य के बारे में देखते हैं तो यह सुगंधित होता है, स्वाद में मधुर होता है, हृदय के लिए हितकर होता है और साथ ही साथ ये अधिक नशा न करने लायक तथा लघु होता है। उसके बाद देखते हैं गुड़ से निर्मित आसव या गुड़ से निर्मित मद्य के बारे में, तो यह मल, मूत्र तथा अपान वायु को बाहर निकालने के लिए प्रेरित करता है। यह मद्य क्या होता है, तृप्तिकारक तथा अग्नि दीपक होता है। इसके बाद हम देखते हैं सिद्धू का वर्णन। सिद्धू मतलब क्या होता है तो वो सब सारी चीजें देखेंगे। तो यह वात पित्त कारक होता है, स्नेह के कारण उत्पन्न हुए विकारों तथा कफ विकारों को नष्ट करता है। यह मेदो रोग मतलब मेद द्वारा अति स्थूलता, अति क्रूरता आदि जो रोग होते हैं, फिर व्रण शोथ, फिर उदर विकार और रोग को नष्ट करता है। दो प्रकार के सिद्धों में शीत रस की तुलना में पक्व रस से बना हुआ सिद्धो गुण बहुत उत्तम होता है। सिद्धो दो प्रकार के होते हैं, शीत रस तथा पक्व रस। ठीक है, इस इसका निर्माण प्रकार इस प्रकार है कि ईख तथा अंगूर के मधुर रस को पात्र में डालकर धूप में रखें, मतलब अंगूर और ईख के रस को निकालें और उसको पात्र में रखकर धूप में रखें। दो तीन सप्ताह के बाद छान कर दूसरे पात्र में रख दिया जाता है। जब इसमें जाला पड़े तब ऐसे छान कर दूसरे पात्र में रख दे। जब जाला पड़ना बंद हो जाए तो वह रस अत्यंत निर्मल हो जाए आ, हो जाता है और आ, ऐसा समझना चाहिए कि सिद्धू तैयार हो गया। बेसिकली सिद्धू मतलब सिरका होता है। गांव में आप अगर जाएंगे तो वहाँ पे क्या करते हैं, इच्छू का रस, वैसे मुनक्का हम लोग ने अंगूर और के रस को नहीं उतना यूज़ करते, बस ईख के रस को क्या करते हैं, एक मिट्टी के पात्र में भरकर उसे धूप में रख देते हैं, उसको दो तीन हफ्ते तक धूप में रहने देते हैं। उसके बाद जब उसमें जाला आ जाता है तो उसे फिर से दूसरे पात्र में चेंज कर देते। तो ऐसा तब तक किया जाता है जब तक वो जाला आना बंद न जाए। एक बार जाला आना बंद हो गया तो हम समझ जाते हैं कि सिरका तैयार हो गया, उसी को हम सीधो कहते हैं। ठीक है, और सीधे दो प्रकार के होते हैं, एक शीत रस वाला और एक पक्व रस वाला। ठीक है, इसके बाद देखते हैं मधु आवास का, मधु आवास का वर्णन। तो मधु के संयोग से बनाए गए आंसू को मधुआ सौ कहते हैं, ठीक है। तो मधु के मतलब जो मधु मतलब हमारे हनी से बना हुआ आसव होता है उसे हम मधुआ आसव कहते हैं। यह मल आदि का छेदन करता है, क्योंकि तीक्ष्ण गुण होने के कारण यह मल आदि का छेदन करता है और गुणों में तीक्ष्ण होता है और प्रमेह, पीनस एवं कास रोगों को भी नष्ट करता है। अब सुक्त का वर्णन। अब सुक्त क्या है? तो यह रक्त, पित्त तथा कफ दोष को उभारता है। देखिए उभारता है, नष्ट नहीं करता, यह उभारता है। वात दोष का अनुलोमन करता है, मतलब वात दोष के अगर गति विपरीत हो गई तो उसका अनुलोमन करके उसको जो सुनिश्चित गति उसमें लाता है। यह गुण अत्यंत उष्ण, तीक्ष्ण, रुचि तथा अम्ल रस प्रदान होता है। अम्ल रस प्रदान होने के कारण यह हृदय के लिए हितकर होता है, रुचिकर होता है तथा सर होता है, मतलब मल को निकालने वाला। अपने दीपन का तथा स्पर्श में शीतल होता है। यह पांडु रोग, नेत्र रोग तथा कृमि रोग का भी नाश करता है। इसके बाद देखते हैं गुड़ आदि सुक्त। जो गुड़ सुख, गुड़ का सुख, एक का सुख, मध्य निर्माण विधि से बनाया गया सुख तथा मुनक्का से बनाया गया सुख उत्तरोत्तर गुणों में क्या होता है, धीरे धीरे हल्के होते जाते हैं। मतलब सबसे गुरु होता है आपका गुण का सुख, फिर एक का सुख तो उससे हल्का, फिर मध्य निर्माण विधि द्वारा बनाया गया जो सुख होता है वो और हल्का होता है, और मुनक्का द्वारा बनाया गया सुख सबसे हल्का होता है, ठीक है। उसके बाद कंद आदि सुक्त के बारे में देखते हैं। तो सुरन, बस सुरन जो कि आपका एलिफेंटियासिस हो गया, जिसको हम लोग सुरन कहते हैं। उसके बाद जमी कंद कॉर्न हो गया। उसके बाद आदि कंदों, गाजर, मूली आदि मूलों तथा लौकी, सेम, केवाच आदि फलों से बनाया गया आसव, मतलब आसव के भांति चुबाया गया द्रव किसी भी उसी प्रकार लघु होता है। यह भी क्या है, लघु आसव होते हैं। यह सूक्त क्या करते हैं, दो तीन दिन में तैयार हो जाता है। मारवाड़, पंजाब आदि प्रदेशों में इसे कांजी कहते हैं। ये याद कर सकते हैं, वैसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर याद करना तो कर सकते हैं कि जो मारवाड़, पंजाब आदि प्रदेशों में इसे कांजी कहते हैं। इसमें राई पिसकर डाली जाती है, हींग, जीरा, काला नमक, हल्दी, तेल में पकाए गए पकौड़े भी डाले जाते हैं, ठीक है। खट्टापन आते ही इसमें डाले गए पदार्थों के साथ वो पानी भी पिया जाता है जो पाचक तथा भूख को बढ़ाता है। मतलब ये अग्निवर्धक है और पाचनवर्धक है, ठीक है। उसके बाद संडाकी का वर्णन। संडाकी मतलब आंसू तथा दूसरे वे द्रव्य जो कुछ तीन या चार दिन तक रख देने में खट्टे हो जाते हैं, वे रुचिकारक तथा लघु होते हैं, मतलब शरीर में सुपाच्य होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं खट्टी कांजी के घटक द्रव्य, मतलब अगर कांजी जो हम लोग ने देखा था अभी ऊपर यहाँ पे, तो खट्टी कांजी में क्या क्या द्रव्य यूज किया जाता है, तो उसमें सबसे पहले आता है आपका जल होता है, उसके बाद नमक होता है, राई होता है, हल्दी तथा काली मिर्च होता है। इसके बाद देखते हैं मीठी कांजी के घटक द्रव्य, तो ईख का रस, और फिर मीठे द्रव्यों द्वारा जल के योग से बनाई गई कांजी का नाम एक अवंती सोम भी है।
ठीक है, वास्तव में यह मालव देश मतलब मारवाड़ या जंगल प्रदेश का अमृत है। इसे वहाँ विविध प्रकार से बनाया जाता है, अन्यत्र यह अच्छी बनती भी नहीं है। दूसरे मतलब दूसरे राज्यों में या फिर दूसरे प्रदेशों में यह उतनी अच्छी नहीं बनती जितना ये जंगल देश या मालव देश में, ठीक है। इस, इसके बाद धान्याम्ल का आदि का वर्णन करते हैं, मतलब धान आदि से बनाएंगे तो धान्याम्ल नामक कांजी मल पुरुष का भेदन कर उसे निकालती है। यह तीक्ष्ण उष्ण पित्तवर्धक तथा स्पर्श में शीतल होती है। यह श्रम एवं क्लम को दूर करती है। रुचिवर्धक दीपन वस्ती शूलनाशक निर्माण बस्ती में उपयोग जगत के लिए हितकर पाचन में लघु तथा वात दोष और कफ दोष को नष्ट करती है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने देखा धान्याम्ल आदि का वर्णन। उसके बाद सवीरक या तुषोदक के बारे में देखते हैं। तो जो धान्याम्ल के समान ही गुण वाले होते हैं, ये भी क्या है धान्याम्ल। अब धान्याम्ल के मतलब इसमें क्या जो उनके तुषक मतलब उनके भूसी से बनाए गए जो मद्य है उनके बारे में है। तो विशेष रूप से इनका जो प्रयोग होता है रोगों के विनाश के लिए किया जाता है। कृमि रोग, हृदय रोग, रोग रोग, गुल्म रोग, अर्श रोग और पांडु रोग दोनों, ठीक है। अब इनमें दोनों में भेद होता है। सौवीर कांजी और तुलसी रहित यव समूह से बनाई जाती है और तुषोदक कांजी तुष सहित यव समूह से बनाई जाती है। सौवीर कांजी कैसे तुष रहित यव समूह से बनाई जाती है और जो तुषोदक है वो कांजी तुष वो तुष सहित यव समूह से बनाए जाते हैं। एक तुष रहित से बनाई जा रही है, एक तुष सहित से बनाई जा रही है, मतलब एक तुष के साथ बनाई जा रही है, एक तुष के बिना बनाई जा रही है, ठीक है। इसके आगे देखते हैं, यहाँ तक हमारा था मध्य वर्ग के बारे में। आ, तो यहाँ पे और थोड़ा सा देख लेते हैं। भात या भात के माण से जो कांजी बनाए जैसे उसे धान्याम्ल कहते हैं। धान्याम्ल अभी देखा आपने कि जो भात से बनाए जाते हैं, धान आदि जो है उससे बनाए जाते हैं। सवेरक तथा तुषोदक के भेद लक्षण ऊपर कह दिए गए कि जो सवेरक होते हैं वो कांची, सवेरक कांजी जो होती है वो तुष रहित यव समूह से बनाई जाती है और जो आपके तुषोदक कांजी होती है वो तुष सहित यव समूह से बनाई जाती है। इसके बाद हम मूत्र वर्ग के बारे में देखते हैं। ठीक है, तो आठ प्रकार के मूत्र देखते हैं। गाय की मूत्र, बकरी मूत्र, भेड़ मूत्र, महिषी मूत्र, क्षीर जो हाथी मूत्र है, घोड़ा है, ओष्ठ है तथा गधा का मूत्र। इस तरह से इनका चिकित्सा में उपयोग होता है। समान दृष्टि सब सभी मूत्र क्या होते हैं, पित्त कारक होते हैं, अम्ल रस होने के कारण पित्त कारक होते हैं, कटु होता है, रुच होता है, तीक्ष्ण होता है तथा उष्ण लवण रस युक्त, कटु रस युक्त। ये कृमि क्या क्या करते हैं तो कृमि का, शोथ का, उदर रोग, अनाह मतलब जो पेट में उमड़ने से शूल हो रही है उसका पांडु रोग, कफ विकार, वात विकार, गुल्म, रुचि विष विकार, श्वेत मतलब सफेद दाग या कुष्ठ हो जाना शरीर पे, उन सबका कुष्ठ, अर्श, बवासीर आदि रोगों को शांत करते हैं, उनका शमन करते हैं, ठीक है।
यहाँ पे थोड़ा वक्तव्य पढ़ लेते हैं क्योंकि मूत्र के बारे में थोड़ा कम दिया गया है। तो हरित का कथन है कि चौपाओं में स्त्रियों को लघु और पक्षियों में पुरुष को लघु माना जाता है। चौपाइयों में जो चार पाए वाले जानवर होते हैं उसमें स्त्री को लघु माना जाता है और जो पक्षी होते हैं उसमें पुरुष को लघु माना जाता है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट अगर याद करना चाहे कि जो चार पाँव वाले प्राणी होते हैं उसमें स्त्री जो होते हैं फीमेल रहते हैं उनको लघु मानते हैं, और जो पक्षी मतलब जो बर्ड्स रहते हैं उसमें पुरुष को लघु माना जाता है। उसके बाद इन्होंने नरमूत्र का भी ग्रहण करते हुए कहा है कि यह विषनाशक होता है। देखिए यहाँ पे जो आठ प्रकार दिया गया है उसमें नरमूत्र का कहीं वर्णन नहीं है, लेकिन सुश्रुत का मत है कि जो नर नरमूत्र है वह विषनाशक होता है, तो विष का नाश करता है। इस प्रकार मूत्रों की संख्या सुश्रुत ने नौ बताई, ठीक है। अब मूत्र का कहाँ कहाँ प्रयोग किया जाता है, तो विरेचन के लिए इसका प्रयोग निरोहण बस्ती द्वारा किया जाता है। निरोहण बस्ती में इसका प्रयोग किया जाता है। यह मूत्र विविध प्रकार के लिए या श्वेताकार के लिए ये टिप्पणी होते हैं, पाशनी होते हैं, मल भेदक होते हैं। और उक्त सभी मूत्रों में जो मूत्र होता है गोमूत्र, उनको सभी मूत्रों में उत्तम माना जाता है। अब आहार को पचाने के लिए पित्ताशय में आकर जितना पित्त द्रव खाए हुए आहार में मिलता है उनका कुछ अंश मूत्र के साथ कुछ मल के साथ शरीर से बाहर निकल जाता है। अतः मल एवं मूत्र में पित्तवर्धक गुण पाए जाते हैं, अतः उनका प्रयोग चिकित्सा में किया जाता है, जिससे हम स्किन डिसऑर्डर्स के लिए यूज कर सकते हैं। मरे हुए प्राणियों के पित्ताशय में पित्त द्रव का संग्रह कर लिया जाता है, जिसके बाद इसे औषध के रूप में उपयोग किया जाता है। जैसे गाय के पित्त को गोरोचन कहते हैं, मतलब जो प्राणी मर गए हैं उनके जो आमाशय है उसमें पित्त जो जमा रहता है उसको पित्त का हम संग्रह मतलब उसको इकट्ठा करते हैं। जैसे गाय के पित्त को गोरोचन कहते हैं, इसका प्रयोग चिकित्सा तथा तांत्रिक प्रयोग में भी किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक था हमारा मूत्र वर्ग के बारे में। इसके बाद हमारा ये द्रव्यादि विज्ञान खत्म होता है। इसके बाद हम छठा अध्याय अन्न स्वरूप आदि विज्ञानी अध्याय चालू करेंगे, जिसमें अन्न के स्वरूप, अन्न रक्षा आदि के बारे में बताएंगे। अन्न का स्वरूप, धान्य, शाल्य धान्य, इन सब के बारे में देखेंगे। अब उपसंहार में यहाँ थोड़ा सा देखते हैं, जो जल, क्षीर, ईशु ते, इक्षु, तेल, वसा तथा मर या वर्गों का इस अध्याय में क्रमशः वर्णन कर दिया गया है। तो हम लोग ने क्या है, द्रव्य वर्ग के सात वर्ग देखे, सात प्रकार देखे। सबसे पहले हमने देखा तोय वर्ग, फिर इक्षु वर्ग, क्षीर वर्ग, तेल वर्ग, मध्य वर्ग, मधु वर्ग और लास्ट में मूत्र वर्ग। तो इस तरह से हम लोग ने सात वर्ग देखा है। छठे अध्याय में अन्य स्वरूपादि विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही।